बिहार सरकार के सभी अधिकारी साले निकम्मे हैं और ये कोई काम नहीं करते। इनसे काम करवाओ तो इनको घूस देना पड़ता है और ये मेरा क्षेत्र है, इनके दादा का दालान नहीं कि ये बिना काम किए यहां पे रह पाएंगे। और ये बिगड़े बोल हैं कांग्रेस के विधायक के। कौन से ये कांग्रेस के विधायक हैं जिनका बोल कुछ इस तरीके से बिगड़ा जिसके बाद कांग्रेस की मुसीबतें बढ़ गई बिहार में, ये सब कुछ आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मेरा परिचय जान लीजिए। मेरा नाम है रजत और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। कांग्रेस के विधायक हैं राजापुर से विश्वनाथ राम, और विश्वनाथ राम ने जिस तरीके से बयान दिया है और इनके बयान के बाद बिहार में सियासी हलचल तेज हुई है, उसके बाद कांग्रेस की भी मुसीबतें बढ़ती हुई नजर आ रही है। दरअसल बात यह है कि राजपुर के विधायक विश्वनाथ राम जो है एक गांव में जाते हैं, वहां पे सभा को संबोधित कर रहे होते हैं और संबोधित करने के दौरान ही लोगों को खुश करने के लिए और लोगों के अटेंशन को पाने के लिए कुछ ऐसा बोल जाते हैं जिसका वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर वायरल होने लगता है, जिसमें विधायक जी अधिकारियों को गाली देते हुए नजर आते हैं। सीधे तौर पे और स्पष्ट रूप से यह सुना जा सकता है जिसमें विधायक जी इस बात का जिक्र कर रहे हैं कि बिहार सरकार के सभी अधिकारी साले निकम्मे हो गए हैं, मतलब किसी अधिकारी को नहीं छोड़ा उन्होंने। और उसके बाद यह भी कह दिया कि ये उनके दादा का दालान नहीं है, हमारा क्षेत्र है और हमारे क्षेत्र में रहना पड़ेगा तो आपको काम करना पड़ेगा। अरे काम करवाने के कई और तरीके हो सकते हैं, लेकिन विधायक जी का तरीका जो है सरेआम गाली दे के काम करवाने का थोड़ा कैजुअल है, क्योंकि इससे पहले इस तरीके का शायद ही कोई उपयोग करता है और नेता लोग तो इस ऐसे भाषाओं से और इस भाषा के प्रयोग से बचते हुए भी दिखाई देते हैं, लेकिन कांग्रेस के इस विधायक जी का इस ऐसे बातों से काफी वास्ता है और इससे पहले भी वो कई तरह के विवादित बयान दे चुके हैं और ये विवादित बयान जो है अब सोशल मीडिया पे वायरल होने लगा है, जिसकी वजह से कांग्रेस की भी मुसीबतें बढ़ती हुई नजर आ रही है। दरअसल बात यह है कि ये तो बयान दे देते हैं, लेकिन जब इनके बड़े नेताओं से इसके बारे में पूछा जाना शुरू होता है कि भाई आपके विधायक ने इस तरीके का बयान दिया है, तो वो इनके बयान से दरकिनार कर लेते हैं, खुद को कह देते हैं भाई हमने सुना ही नहीं है। कुछ लोग नो कमेंट्स बोल देते हैं, इसके ऊपर बोलना नहीं चाहते, लेकिन वहीं सत्ता पक्ष से मिथिलेश तिवारी जो है आके इनको खूब सुनाते हैं। वजह यह है कि ये जो इनका विधानसभा क्षेत्र है वो बक्सर के अंतर्गत ही आता है और बक्सर लोकसभा से मिथिलेश तिवारी चुनाव भी लड़ चुके हैं, तो उनका एक तरीके से कहा जाए तो वो उस जगह से वाकिफ भी हैं और उस राजपुर विधानसभा क्षेत्र से भी वाकिफ है। तो इसके ऊपर मिथिलेश तिवारी जो बयान देते हैं वो काफी शानदार है। वो कहते हैं कि कांग्रेस का कल्चर ही ऐसा कुछ हो गया है, मतलब कांग्रेस इस तरीके का विवादित बयान देने के लिए जाना जानी ही जाती है।
वो यही नहीं, सुधाकर सिंह को भी नहीं छोड़ते। सुधाकर सिंह के बारे में भी बयान देते हैं कि सुधाकर सिंह या फिर ये जो विधायक जी हैं, इन लोग का कल्चर कुछ ऐसा ही हो गया है, कलर को गाली दे देना, कलर को भगा देना, कलर को कुछ अपशब्द बोल देना और अधिकारियों के लिए ऐसे शब्दों का प्रयोग कर लेना इनके लिए आम सी बात है। और इधर विधायक जी के अगर वीडियो की बात की जाए तो उसमें ये यहीं पे नहीं रुकते, उसके बाद वो ये तक कह देते कि हमने डीएम से साफ तौर पे कह दिया है, ललकारते हुए इस बात को कह दिया है कि आप अपने अधिकारियों को समझा दीजिए कि वो हमारे अगर क्षेत्र में काम कर रहे हैं तो ठीक से काम करें, वरना हम अपने क्षेत्र में उन्हें टिकने नहीं देंगे। तो जिस तरीके से अपने शब्दों में, जिस तरीके से अपने बातों का प्रयोग किया है विधायक जी ने, विश्वनाथ राम ने, उसके बाद से बिहार में सियासी हलचल तेज हो गई है। कई लोग कह रहे हैं कि विधायक जी की तानाशाही इस कदर बढ़ गई है कि वो अब सरेआम अधिकारियों को गाली दे रहे हैं और डीएम को ये कह के ललकारते हुए कह रहे हैं कि भाई आप जो है अपने अधिकारियों को समझा दीजिए, वरना हम अपने क्षेत्र में काम नहीं करने देंगे। ये तो दादागिरी है और ये खुद दादागिरी दिखा भी रहे हैं। बाकी विधायक जी ने जिस तरीके के शब्दों का प्रयोग किया है, जो बयान दिया है और जिस तरीके से कांग्रेस की मुसीबतें बढ़ी है, इस बात को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपके जहन में क्या कुछ चल रहा है, कृपया कमेंट कीजिए और अपना विचार हम तक पहुंचा दीजिए। बाकी आप देख रहे हैं Janta Junction और मेरा नाम रजत है।